हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical with SAS में। दोस्तों हम हाजिर हैं आप लोगों के लिए एक और शानदार एमसीक्यू क्लास के साथ। दोस्तों आज हम आप लोग को फिर से कराने वाले हैं मेटल के इंपॉर्टेंट एमसीक्यू को। पिछला वीडियो भी हमने मेटल के ऊपर आप लोग को प्रोवाइड किया था और ये वीडियो भी मेटल के जो है इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के ऊपर होने वाली है, जो कि किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है और CITS entrance exam 2023 के लिए तो अत्यधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि मेटल से बहुत सारे क्वेश्चन आपके CITS entrance exam में पूछे जाते हैं। दोस्तों मेटल पर हम जो है अभी तीन चार वीडियो और आपको प्रोवाइड करेंगे, तो दोस्तों एक भी क्वेश्चन आपका मेटल का छूटने नहीं पाएगा जो इंपॉर्टेंट हैं, जो आपके बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए दोस्तों आज के सेशन को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले जो लोग नए हैं प्लीज़ वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे दोस्तों, ताकि उनको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए आज के पहले क्वेश्चन को देखते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से स्टील की बनावट किस प्रकार की होती है। तो स्टील की बनावट किस प्रकार की होती है? Grain size, granular, fibres, crystallite, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों जो स्टील की बनावट होती है दोस्तों वो ग्रेन साइज या ग्रेगुलर होती है। तो आपका राइट आंसर ए हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्न में से किस प्रक्रिया द्वारा पूर्ण प्रक्रिया में उत्पन्न खरोंचों को दूर किया जाता है। तो खरोंचों को किसके द्वारा दूर किया जाता है? इनेमलिंग के द्वारा, पेंटिंग के द्वारा, ऑक्सीकरण के द्वारा, पॉलिशिंग के द्वारा। तो दोस्तों जो पूर्ण प्रक-, पूरी प्रक्रिया में जो पूर्ण प्रक्रिया में उत्पन्न खरोंच होते हैं उसे दोस्तों पॉलिशिंग के द्वारा दूर किया जाता है। पॉलिशिंग एक जो है सुपर स्मूथ मतलब सुपर फिनिशिंग प्रोसेस होता है दोस्तों। वैसे तो ग्राइंडिंग होता है, लैपिंग होता है, होनिंग होता है, उसके बाद जो है दोस्तों पॉलिशिंग होता है। तो आपका डी, राइट आंसर डी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। क्वेश्चन बहुत बड़ा है दोस्तों, तो इसलिए क्वेश्चन पढ़ने के बाद हम आपको ऑप्शन दिखाएंगे कि संक्षारण के निवारण के लिए फेरस घटकों पर धातु लेपन में से स्प्रे किया जाता है। उपयुक्त टुंड वाले गन या पिस्टन की सहायता से धातु स्प्रे किया जाता है। धातु स्प्रे करने में दोस्तों सिंपल सा आपको इस क्वेश्चन का कोई मतलब नहीं इतना बड़ा लिखने का, आपका सिंपल से इतना है कि धातु स्प्रे करने में जब धातु स्प्रे करते हैं या धातु स्प्रे करने में क्या होता है, घटकों के पृष्ठ पर पूर्ण रूप से धातु स्प्रे किया जाता है, पूर्व तप्त पृष्ठों पर पूर्ण रूप से धातु स्प्रे किया जाता है, गन के घटक पृष्ठ पर लगी हुई स्प्रे की जाती है, संपीड़ित वायु को फूंककर गली धातु के छोटे कण स्प्रे किए जाते हैं। तो दोस्तों धातु स्प्रे में क्या होता है, संपीड़ित वायु को फूंककर गली धातु के छोटे कणों को स्प्रे किए जाते हैं। तो आपका राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। स्प्रे धातु स्प्रे में क्या होता है, संपीड़ित वायु को फूंककर गली धातु के छोटे कण स्प्रे किए जाते हैं। तो राइट आंसर डी हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों कि स्पिरिट लेवल निम्न में से किस प्रकार के होते हैं। तो स्पिरिट लेवल किस प्रकार का होता है? साधारण spirit level, engineers spirit level, block spirit level, उपरोक्त सभी। तो दोस्तों ये तीनों प्रकार के आपके स्पिरिट लेवल पाए जाते हैं, साधारण, इंजीनियर्स और ब्लॉक। तो दोस्तों आपका राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या है कि मैग्नेटाइट लौह अयस्क में लोहे की मात्रा होती है, तो मैग्नेटाइट अयस्क में लोहे की मात्रा कितनी होती है? सत्तर परसेंट, बहत्तर दशमलव चार परसेंट, साठ परसेंट, अड़तालीस परसेंट। तो दोस्तों मैग्नेटाइट अयस्क में लोहे की मात्रा दोस्तों बहत्तर दशमलव चार परसेंट होती है होती है। तो आपका राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों कि सिडराइट लौह अयस्क में लोहे की मात्रा निम्न होती है। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं, आप लोग इसको ध्यान से पढ़िए और इसको जरूर याद करके जाइएगा। तो दोस्तों सीडेराइट में लौह में लौह अयस्क में लोहे की मात्रा कितनी होती है? अड़तालीस परसेंट, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट, बहत्तर परसेंट। तो दोस्तों उस सीडेराइट में लौह अयस्क में लोहे की मात्रा दोस्तों अड़तालीस परसेंट होती है। तो आपका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों आपका अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि हेमेटाइट लौह अयस्क में लोहे की मात्रा होती है। तो हेमेटाइट लौह अयस्क में लोहे की मात्रा कितनी दोस्तों, आपको इसका आंसर देना है अड़तालीस परसेंट, बहत्तर परसेंट, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट। तो दोस्तों बताइए इसमें राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या होगा आप लोग बताइए। अड़तालीस परसेंट, बहत्तर परसेंट, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट। दोस्तों इसका जो है हेमेटाइट लौह अयस्क में लोहे की मात्रा दोस्तों सत्तर परसेंट होती है। आपका राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, आपका क्वेश्चन कह रहा है कि पाइराइट लौह अयस्क में लोहे की मात्रा होती है। दोस्तों जो हम बता रहे हैं ये क्वेश्चन आप जरूर ढंग से पढ़िए, इंपॉर्टेंट है बहुत, स्टार मार्क कर लीजिए कि पाइराइट लौह अयस्क में लोहे की मात्रा कितनी होती है, अड़तालीस परसेंट, साठ परसेंट, चालीस परसेंट, बहत्तर दशमलव चार परसेंट। तो दोस्तों जो आपका पाइराइट लौह अयस्क होता है उसमें लोहे की मात्रा दोस्तों चालीस परसेंट होती है। तो आपका राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि धातुओं का वह गुण जिसमें यदि इस पर भार डाला जाए तो वह अपनी दिशा बदल लेती है और भार हटाने पर वह पूर्ण अवस्था में आ जाती है, उस गुण को डैश डैश कहते हैं। तो दोस्तों दिशा बदल लेती है और भार हटाने पर अपनी पुरानी अवस्था में आ जाती है तो उसे क्या कहते हैं? तन्यता, लचीलापन, मैलेबिलिटी, चिमड़पन। तो दोस्तों उस गुण को कहते हैं लचीलापन। आपका राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। तन्यता तार के रूप में परिवर्तित करने के गुण कहते हैं, मैलेबिलिटी को आधार आघातवर्धनीयता कहते हैं, चादर के रूप में परिवर्तित करने के गुण को कहते हैं। चिमड़पन आपका जो है दोस्तों कि आपका जो है एक प्रकार का स्प्रिंग जैसे होता है, स्प्रिंग में चिमड़पन का गुण पाया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि धातुओं का वह गुण जिसके कारण एक धातु से दूसरी धातु को खुरचा जाता है उसे डैश डैश कहते हैं। मतलब एक धातु से दूसरी धातु को खुरचा जाता है उस गुण को क्या कहेंगे? तन्यता, लचीलापन, हार्डनेस, चिमड़पन। तो दोस्तों एक धातु से दूसरी धातु को खुरचा जाता है उस गुण को कहते हैं हार्डनेस, क्योंकि जब धातु हार्ड होगी तो उससे हम किसी धातु को खुरच सकते हैं। तो आपका राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जिस गुण के कारण धातुओं को फोर्जिंग, वेल्डिंग, कास्टिंग व ब्रेजिंग की जाती है धातु के उस गुण को डैश डैश कहते हैं। तो उस गुण को क्या कहेंगे? गलनीयता, ब्रिटलनेस, चिमड़पन, लचीलापन। दोस्तों जिस गुण के कारण धातुओं की फोर्जिंग, वेल्डिंग या कास्टिंग या ब्रेजिंग की जाती है उस गुण को कहते हैं गलनीयता। क्या बोलेंगे दोस्तों?
गलनीयता। आपका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों? अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से वह कौन सी धातु है जो ठंडी व गर्म दोनों अवस्थाओं में भंगुर होती है? तो कौन सी धातु है जो गर्म व ठंडी दोनों अवस्थाओं में भंगुर होती है? Wrought iron, cast iron, high speed steel, cobalt steel. तो दोस्तों जो गर्म व ठंडी दोनों अवस्थाओं में भंगुर होती है वो धातु होती है आपकी कास्ट आयरन। कास्ट आयरन आपका गर्म और ठंडी दोनों अवस्थाओं में क्या होती है? भंगुर होती है। अब दोस्तों भंगुर क्या होता है? भंगुर को अंग्रेजी में ब्रिटलनेस बोलते हैं। भंगुरता एक मैकेनिकल प्रॉपर्टी होती है ब्रिटलनेस, जिस, जिसका अर्थ यह होता है कि कोई भी धातु यदि उस पर अचानक बल लगाया जाता है तो वो बिना किसी जो है संकेत के भंग हो जाती है या टूट जाती है बिना कोई सूचना दिए, तो उसे ब्रिटलनेस का गुण कहते हैं। जैसे चाक है, चाक को जैसे ज़मीन में गिराओगे वो क्या होगा? तुरंत टूट जाता है। ऐसा नहीं है कि उसमें दरार आएगा, क्रैक आएगा, तो उसे उसमें कौन सा गुण पाया जाता है? ब्रिटलनेस का। तो यही गुण आपका भंगुरता या ब्रिटलनेस कहलाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्न में से किस धातु के कारण तार बनाए जाते हैं? तो किस धा सॉरी निम्न में से किस गुण के कारण तार बनाए जाते हैं? भार, गलनीयता, चालकता, लचीलापन। दोस्तों बताइए किस गुण के कारण तार बनाए जाते हैं? दोस्तों आपका राइट आंसर होगा चालकता के कारण, क्योंकि तार बनाने का मुख्य कारण होता है विद्युत का प्रवाह। अगर उसमें चालकता का गुण नहीं है तो तार नहीं बनाया जा सकता। तो तार के बनाने के लिए जो गुण होता है वो चालकता होती है। तो आपका राइट आंसर सी हो जाएगा दोस्तों। बाकी न गलनीयता होगा, न भार होगा, न लचीलापन होगा। और तार किस गुण के कारण बनाया जाता है? तन्यता का वह गुण होता है धातुओं में जिसके कारण तार बनाया जाता है। और चालकता अगर गुण नहीं है तार में तो तार गुण जो है चालकता के कारण बनाया जाता है। तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है कि निम्न में से कौन सा धातु का भौतिक गुण नहीं है? धातु का भौतिक गुण कौन सा नहीं है? भार, गलनीयता, चालकता, लचीलापन। दोस्तों भार भी आपका भौतिक गुण है, गलनीयता भी है, चालकता भी है, तो कौन सा नहीं है? आपका लचीलापन नहीं है। तो आपका रा-, राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? डी, क्योंकि डी आपका जो है लचीलापन आपका भौतिक गुण नहीं है, यह एक मैकेनिकल प्रॉपर्टी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। आपका अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? आज का दोस्तों आखिरी क्वेश्चन होगा। तो देखिए निम्न में से कौन सा धातु का यांत्रिक गुण नहीं है? मतलब मैकेनिकल प्रॉपर्टी, मैकेनिकल प्रॉपर्टी आपकी कौन सी नहीं है दोस्तों, आपको ये बताना है। चुंबकीय, रंग, अपारदर्शक, चिमड़पन। सॉरी नहीं है, हम क्या क्वेश्चन पढ़ रहे हैं दोस्तों, गलत पढ़ रहे हैं। निम्न में से कौन सा धातु का यांत्रिक गुण है? धातु का यांत्रिक गुण कौन सा है? चुंबकीय, रंग, अपारदर्शक, चिमड़पन। तो दोस्तों आपको बताना है मैकेनिकल प्रॉपर्टी इन चारों में से कौन सी है। तो आपको दोस्तों इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में करना है। अगर आप इसका कमेंट बॉक्स में आंसर सही करेंगे तो हम आपको थम्स और हर्ट देंगे, और अगर आप गलत करेंगे तो दोस्तों हम आपको जो है उसका राइट आंसर बताएंगे। तो इसका आप लोग का ये होमवर्क है दोस्तों, आप इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में कर दीजिएगा। तो मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत। खुश रहिए, मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपनी CITS entrance exam 2023 की प्रिपरेशन को बेहतरीन ढंग से करते रहिए। और जो लोग नए हैं भैया प्लीज़ इस चैनल से जुड़ जाएंगे और सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि उनको जो है इस चैनल के माध्यम से CITS जुड़ी हुई कोई भी जानकारी और 2023 की फुल प्रिपरेशन कराई जा रही है। Thank you for watching.